दोस्तों अभी इस वीडियो में हम LCM of 19 and 57 find करना सीखेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, ध्यान से देखिए। देखिए LCM फाइंड करने के लिए हम क्या करते हैं, इनका प्राइम Factorization करते हैं। प्राइम Factorization करने के लिए हम इनको दोनों को इस प्रकार से एक साथ लेते हैं। प्राइम Factorization का मतलब क्या होता है, आपके Prime number से इनको डिवाइड करना। तो 2 3 5 7 11 13 17 19, ये आपके क्या है, सब Prime number है। ओके, अब देखो हम 2 से चेक करें तो ये भी डिवाइड नहीं हो रहा है, ये भी डिवाइड नहीं हो रहा है। डिवाइड होने का मतलब यहाँ पर है कंप्लीट डिवाइड। ओके, 3 से देखो यह डिवाइड नहीं हो रहा है, लेकिन ये आपका 3 से डिवाइड हो रहा है। जो डिवाइड नहीं हो रहा है उसको तो जैसा है वैसा लिख लेना। ये 3 से कितने बार डिवाइड हो रहा है, 1 टाइम और 9 टाइम डिवाइड हो रहा है। ओके, अब देखो यहाँ पर आपका 1 9 खुद क्या है, एक Prime number है, यानी आपका 1 9 1 9 से ही डिवाइड होगा। ओके, तो कितनी बार हुआ, 1 बार, ये भी 1 बार। तो आपके पास यहाँ पे LCM क्या आ गए, ये जो आपके प्राइम फैक्टर आए हैं इनका मल्टीप्लिकेशन, तो इनका देखो मल्टीप्लाई कर दो, कितना आ गया, 57 आ गया। यही आपका है जो LCM है। देखिए LCM क्या होता है, ऐसा Number होता है छोटा छोटा जिससे इससे डिवाइड करेंगे तो भी कंप्लीट डिवाइड होगा, इससे डिवाइड करेंगे तो भी कंप्लीट डिवाइड होगा। धन्यवाद, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।